असलामों अलेकुम, it's me, आकिप खान, हम नया टॉपिक के साट करने जा रहे हैं, पेपर वान, चैप्टर नमबर वान, विच इस कॉल साउंड, क्या है बिटा, आज का टॉपिक मेरा, साउंड, साउंड क्या होता है, चैप्टर वन के अंदर, याद रखेगा, 9618, पेपर नम मेरा नमबर वान, मैं आपको कवर करा दिया, तूस कॉम्पलेमेंट, मैं आपको कवर कराया, नमबर से सम की कन्वरजन, मैं आपको कवर कराया, how to calculate the file size, मैं आपको कवर कराया, what is image, और image को हम दूसरा पास में, मुट्यमीडिया ग्राफिक्स भी कहते हैं, जिसमें हमने bitmap images पढ़ा जो कि pixel से मिलके बना था जिसमें हमने vector graphics पढ़ा जो कि किसे बना था? line से, object से, shape से अब मेरा last topic क्या होगा बिटा? sound होगा last topic मेरा क्या है बिटा? sound क्या है? sound, चलेंजी स्टार्ट करते हैं याद रखेगा sound जो होता है आपके पास वो analog data होता है कौन से data होता है बिटा? analog data sound कौन से data होता है आपके पास? analog data that means analog data continuous data होता है कौन से data होता है? यह जो data screen पर आपको देख रहा है जो मैं बना रहा हूँ यह जो wave होती है यह analog होती है कौन से wave होती है बिटा? analog analog represent होता है sound waves में analog data represent होगा sound waves में that means continuous data याद रखेगा there are two types of data are there two factors की data होतने, एक होता है analog data और एक होगा digital data analog data और digital data there are two types of data analog data और digital data analog data continuous होगा analog data क्या होगा continuous होगा digital data क्या होगा बेटा zero and one की form में digital data क्या होगा zero and one की form में analog data क्या होगा continuous होगा that means बार बार change हो रहा होगा digital data क्या होगा specific pattern में होगा digital data क्या होगा specific pattern में होगा computer क्या समझता है यानि के machine क्या समझती है digital data machine क्या समझती है Digital Data, Machine क्या समझती है? Digital Data और इनसान As Human, we understand Analog Data As Human, we understand Analog Data As Human, we understand Analog Data इधर देखो, यह मैंने खुबसूरत सा इनसान बना है मैंने का, इनसान क्या समझता है? Analog Data Computer या Machine, Bindy Data समझता है और Bindy Data मोसले रिप्रिजेंट होता है किसमें? Digital में तो यह तो अलग-अलग बाते हो गए इनसान समझ रहा है Analog Data Computer समझ रहा है Digital Data तो दोनों को मिलाने के लिए Convert करने के लिए बीच में क्या चाहिए होगा? Converter, क्या चाहिए होगा? Converter, उस Converter का नाम ADC देखेगा यह यह डियाग्राम मैं यहां पर बनाई As human, इनसान क्या समझ रहा है? इनसान का साउंड है जो मुझ से हमारे आवाज निकल ली है वो कौनसी है? Analog Data और Computer के अंदर जो डेटा आ रहा है वो कौनसे डेटा? Digital Data तो बीच में तुमने क्या लगा दिया? Converter लगा दिया उस Converter का नाम ADC उस Converter का नाम ADC Clear है? As human, we understand analog data इनसान से जो साउंड निकलता है इनसान जो समझता है वो कौनसे डेटा समझता है? Analog data और Digital data जो होता है वो 0 और 1 की फार्म में होगा तो इनसान और मशीन जो बीच में क्या होगा? Converter है उस Converter का नाम ADC Converter का नाम ADC Am I clear? कोई प्राबलम तो नहीं है वही चैट पर बताओ शाबश बीच में Converter क्यों लाजबी है? क्योंकि इनसान समझता है Analog data और Computer समझता है Digital data चले, next move करते अब यही सब बातें यहां पर लिखी वी थी कि अनलोग data और Digital data में कैसे यहां पर सेंपलिंग होगी अब सुनिएगा Actual Mechanism देखें होता क्या यह आपके पास क्या है? देखो इदर देखो Analog data यह आपके पास यह मैंने क्या ड्रॉ कर रहा बिटा Analog data अब इस Analog data को कैसे Digital में Convert कर रहा हूँ How Analog data सुनिएगा How Analog data How Analog sound यह डेटा Is Converted into Is Converted into Digital Is Converted into Digital Digital का मतलब Binary में Digital का मतलब Binary में अब सुनिएगा होता क्या है आपके पास Analog data जो आपके पास यह है How Analog data Is Converted into Digital कैसे Analog data किसमें Convert हो रहा है बटा Digital में अब सुनिएगा जैसी Analog data को Digital में करना है तो छोटे-छोटे क्या बनेंगे Sample देख रहो मैं Sample ड्रॉ कर रहा हूँ यह देख रहो छोटे-छोटे क्या बना रहा हूँ मैं Sample बना रहा हूँ Analog data डिजितल में कैसे Convert हो रहा है By Drawing Small Samples By Drawing Small Sample By Drawing Small Sample देख रहो Sample बना रहा हूँ Zero और One की Form में इस तरगी का जो data होता है देखो दोबारा यह देखा डीटा के Sample में बना रहा हूँ यह कोँग यह दोबारा प्रैक जोडिटा होगा को को क्या होता है इसको हम Sampling क्या बोलते है इसको Sample क्या बोलते है इसको Sample क्या मैंने ऑनलोग data जोटे-चोटे Sample बनाकर Break कर दिया Yes और No क्या मैंने analog data को छोटे-छोटे sample बना कर break कर दिया yes or no yes अच्छा और सुनिएगा ये जो छोटे-छोटे तुमने sample बनाए है इन sample का मत्तब digital data है इन sample का मत्तब digital data है yes or no yes शाबश तो भई आपने analog data को digital में convert किया और ये छोटे-छोटे क्या बना दिया बटा sample ये क्या किलाएगा sample किलाएगा और हर sample के पिछे क्या होती है इस तरीके की जो value होती है ये digital data है ना हर sample के पिछे क्या होगी binding value होगी ना भई हर sample के पिछे क्या होगी binding value तो बटा जो आपने analog के उपर क्या अनलॉग डेटा कनवर्ट हो गया बाइम्जी वैलियो वाले डेटा में देट मेंस डिजिटल डेटा में देट मेंस डिजिटल डेटा में वा यूजिंग दा मैथर्ड या प्रोसेस मैथर्ड या प्रोसेस का नाम क्या है बिटा Sampling, इस method को इस process को हम बोलते हैं Sampling, इस method को इस तरीके को हम क्या बोलते हैं Sampling कहते हैं क्या कहते हैं बटा Sampling कहते हैं, यहां तक कोई problem है अब सुनिएगा पूरा mechanism आपको समझा रहा हूँ ठीक है, पूरा mechanism आपको समझा रहा हूँ sampling word का मतलब क्या होगा sampling sampling word का मतलब होता है sampling word का मतलब क्या है यहां से चार पश terminologies निकल रही है terminologies of sound कुछ sound के बारे में चीज़े निकल रही है जड़ा देखेगा number one निकले की क्या sampling अभी मैंने आपको बता है न sampling sampling होता क्या है sampling method का एक process का नाम है जो के record करता है recording a signal recording a signal एक particular time के बाद उस particular time का बोलते है at regular interval at regular interval एक particular time के बाद एक particular time के बाद this is called sampling यहां तक कोई problem है नई यहां तक कोई problem नहीं होगा मुझे उमीद है कि आपको समझ आया होगा हाना भी sampling समझ आ गई अब सुनियेगा sampling समझ आ गई अब मैं आप से कहता हूँ बताओ sampling resolution क्या होगी sampling resolution sampling resolution क्या है और तीसरा sampling rate क्या है sampling rate ठीक है sampling resolution क्या है sampling rate क्या है भाई sampling खुद से क्या होता है record करना signal को एक particular time पे record करना signal को एक particular time पे जैसे यहां पे आप रिकॉर्ड करे थे हाना एक particular time पे आप छोटी छोटी क्या बना रहे थे sample करे थे इस sample को method को हम क्या बोलते है sampling क्याते है ऐसी है ना भई आप मैं बताने जा रहा हूँ सैंप्लिंग रेजुलिशन और सैंप्लिंग रेजुलिशन के बारे में सुने हैं भाई सैंप्लिंग रेजुलिशन के दो नाम और होते हैं सैंप्लिंग रेजुलिशन के दो नाम और होते हैं examiner आपको अलग-अलग नाम से पुकार सकता है sampling resolution का एक नाम और होता है that means bit depth इसको हम क्या बोलते हैं बिटा bit depth bit depth का एक और नाम sampling resolution का एक नाम bit depth और एक और नाम क्या होगा sample का size sample का size that means sample size अब देखो आपको sampling resolution से डर लग रहा होगा समझ नहीं आ रहा bit depth समझ नहीं आ रहा sample size समझ आएगा ना बिलकुल आएगा sample size या sampling resolution bit depth का मतलब क्या है simple असान अलफाज में क्या sample में कितने bits होंगी that means यहां पर आप जो छोटे-छोटे sample बना रहे हो इस एक sample में इस वक्तके number of bits हैं कितने number of binary values हैं आपने खा सर इस वक्त चार है that means sample का size कतना है 4 है sample का size कतना है अच्छा यह पर तो 5 है sample का size कतना है यहाँ पर 4 हो गया तो सुनिएगा sample resolution हो bit depth हो sample size हो इस का मतलब क्या है एक sample में कितने bits available हैं एक sample में कितने bits available हैं तो अंग्रीजी में क्या लिखूँ How many bits are available How many bits are available for each sample for each sample मेरी जो किताब है AS book number one उसका page number 60 पर ये दिया वाए sample size or sample resolution page number 60 पर definition लिखी हुए देख सकते हैं एक sample में कितने number of bits available हैं कि क्या गिलाएगा sampling resolution bit depth या sample का size यहां तक कोई problem है चलो अब आज़ें next terminology पर पहले आपको terminology पढ़ा रहो sampling rate क्या बिटा sampling rate sampling rate का एक और नाम होता है एक और नाम है sampling frequency क्या है बई sampling frequency क्या नाम है sampling frequency what is meant by sampling frequency अच्छा frequency का मतलब क्या होता है per unit time करके कुछ होता है ना इसी तरीके से एक particular time के अंदर क्या होगा तो सुनिएगा आप जब आप digital sound में convert कर रहे होते हैं जब आप sampling कर रहे होते हैं जब आप क्या कर रहे होते हैं analog को digital में जब convert कर रहे होते हो और ऐसे sampling कर रहे होते हो तो किस रफतार से that means किस speed से that means किस time से आप छोटे-छोटे sample बनाना शुरू करते हो उस speed को उस time को यानि के number of samples को per second में number of samples सुनो number of number of samples यानि के number of samples किस में बिटा एक time पे किस specific time पे कितने sample को major कर रहे हो sorry कितने sample को बना रहे हो number of samples obtained obtained per unit time या per second समझा रहे है बात किस रफतार से तुम ये sample बना रहे हो ये देखो number of samples per unit time या per second clear है एक second में कितने sample तुमने बनाए एक second में कितने sample तुमने बनाए this is called sampling rate या sampling frequency am I clear मुझे उमीद है कि आपको इस सारी चीजें समझ आए होंगी sampling एक वो process होता है असान कर दो sampling एक वो process होता है जिसमें आप क्या करते हो regular time interval पे क्या करते हो signals को record करते हो sample resolution का मतलब क्या है sample का size sample का size वो ही how many bits are available for each sample जिसको हम bit does भी कहते है sampling rate का मतलब है एक second के अंदर कितने number of samples obtained होंगे या देख लिए जाएंगे ठीक है यहां तक कोई problem तो नहीं है अब सुनिएगा इस बात को चलेंगे अब देखेगा process को समझा रहो भाई आपके पास actual में analog sound होता है उस analog sound को आप क्या करते हो बेटा converter लगाते हो converter का नाम क्या होता है ADC यही मैं आपको जब से बढ़ाओ फिर आप इसको चोटे-छोटे किसमें ब्रेक करते हो चोटे-चोटे samples में किसमें ब्रेक करते हो बेटा चोटे-छोटे samples में ब्रेक करके binary value बना लेते हो यह जो मैंने चोटे-छोटे बनाई यह क्या है बेटा samples इस sampling के अंदर sample में आपने चार terminology पड़ी Digital Sound के अंदर आप चार टेमिनोलोजी, तीन टेमिनोलोजी आपने पढ़ी, कौन-कौन सी दरह देखेगा, पहली टेमिनोलोजी जो आपने पढ़ी, टरम्स बता रहों कौन-कौन सी आप पढ़ रहे हैं, Digital Sound के अंदर, एक आपने पढ़ा Sampling Frequency, पहले तो आपने पढ़ा Sampling क्या Sampling Resolution, Sampling Resolution को हमने Sampling के Size भी कहा था, और Bit Depth भी कहा था, पहली टेमिनोलोजी, दूसरी और ये तीसरी, ठीक है, ये तीनो टेमिनोलोजी किसके अंदर आईए हैं, बटा, Digital Sound के अंदर आईए, किसके अंदर आईए हैं, Digital Sound के अंदर आईए हैं, ठीक है, याद रखेए, अब और सामत पास में आपको समझाते हैं, किस चीजों से क्या पर पढ़ते हैं, देखेगा, पास वेपर में सवाल आया है, कि बताएं, अनलॉग साउंड को आप कैसे सैंपल करते हो, और सैंपल करके कनवर्ट कर देता हो, किसमें बटा, Digital Formid में, तो इसके जवाब सुलने हैं, Amplitude, Amplitude का मतलब होता है, Height of Sound, Amplitude का मतलब पता है, इसमें Amplitude क्या है, Amplitude ये है, This is the Amplitude, ठीक होगा, Amplitude of Sound Wave मेजर होगा, एक regular time interval पर हम क्या करेंगे, उसको record करेंगे, record करेंगे, उसको छोटी-छोटी क्या बनाएंगे, पिटा, Sample बनाएंगे, और हर Sample के पिछे क्या ह पिटा, बाइंदी वैल्यो, For Commitative to Store, Sound Value, We Need to Convert In To, We Need to Convert Analog Sound Into Digital, Analog Sound को हम क्या बोलते हैं, Continuous Sound, Digital Sound को बोलते हैं, Discrete Sound, ठीक है, An Analog Sound Wave is Picked By The Microphone, Analog Sound Wave जो मुझ से निकल किया, माइक में जाती है, That means, Microphone, और उसको convert, send करेंगे, Analog to Digital Converter से, और फिर, Electrical Signal में Convert होगा, ADC, एक Converter का नाम है, जो convert करता है, Electrical Signal को Digital Values में बता चुका हो, ठीक है न, और जो हमारे पास Sound Measure होता है, Mostly, वो किसमें मेजर होता है, बेटा, Cycles per second में, यह Hertz में, ठीक है, उमीदे कि यह समझ आगिया होगा, आपको, Sampling की Definition लिखी वी है, Page Number, कहां पे लिखी वी है, अच्छा, इस से पहले माले जो मैंने सवाल कराया है, यह आपके Notes के अंदर, Page Number 58 पे है, देखने इसको अराम से, उसके बाद, Page Number 59 उपन करने, एस, Book Number 1, Page Number 59, Sampling, अल्रेटी पढ़ा चुक हैं, सेंपलिंग क्या होती है, सेंपलिंग का मतलब, सिगनर्स को रिकॉर्ड करना, एक पर्टेकुलर टाइम इंटर्वल पे, आपको अल्रेटी प्रोसेस बता चुक हूं, वह प्रोसेस जो आपको मैंने बता रहा है था, उसी को यह अंग्रेजी में डिफाइन किया है, आप पढ़ सकते हैं, हम बोलते हैं सेंपलिंग रेट का मतलब होता है थाईम, ठीक है न, नमबर अफ सेंपल अप्टेंड पर सेकेंड यदर्व सेंपली पर यूनिट ताइम, next sampling resolution next sampling resolution मैंने आपको पहले बताया sampling resolution हो इसके एक और नाम है bit depth और bit depth का एक और नाम मैंने आपको बढ़ाया है वो क्या था sample का size that means sample size actual में आपको definition याद रखनी है इस नाम से रखनी है sample size how many bits are there in each sample ठीक है चलो देखें यही लिखी हुए याँ पर भी देख सकते है आप लोग की स्क्रीन पर के बाई sample का size हो या bit depth हो या sampling resolution हो definition क्या है जड़ा देखें how many bits are available for each sample diagram आपके सामने बनी हुई यह देखे रहो analog को digital में कैसे convert करा है देखे हो आप लोग छोटे-छोटे samples बने हैं इस diagram में देखें analog को digital में कैसे convert हुआ है ठीक है उसने कहा कि sample का size कैसे निकलता है sampling resolution is the number of distinct values available to represent each sample कौन से page पर है यह page number page number 60 AS book number 1 page number 60 अराम से highlight करने इसको ठीक है the number of samples result 3 कैसे आया 2 की power में इसको हम लोग लिखते हैं किसमें लिखते हैं 2 की power 3 am I clear अब हम factors को पढ़ेंगी अब हम किसको पढ़ेंगे factors को sampling resolution accuracy of sound में कैसे effect करती है what are the factors what are the factors challenge अब ये कुछ factor होते हैं आपके बास लेकन इस factor से पहले आपको जरह मैं revise करवाऊं lecture को इनसान समझचा था analog data computer समझचा था digital data तो हमने बीच में क्या लगाए था converter लगाए था क्या लगाए था converter इसी तरह के से यहाँ पर हमने analog data को convert किया था चोड़े चोड़े किसमें samples में अब जरह घौर से समझेगा जो मैं समझाने जा रहा हूं सुनें as human we understand analog data इस analog data को हम चोड़े चोड़े किसमें convert करेंगे that means हम analog data को सुनें that means हम analog data को convert कर रहे हैं digital data में that means digitalizing sound that means digitalizing sound अच्छा जब हम digitalizing sound करते हैं that means zero and one की form में करते हैं that means हम इसमें क्या करते हैं samples बनाते हैं और samples से निकलीती 3 terminology कौन-कौन सी sampling क्या होती है यह निकली सबसे पहली मैं आपको पढ़ाई दूसरी terminology क्या हो निकली थी बिटा जिसके तीन नाम थे क्या sampling resolution sample size इसी का एक नाम था sample size और एक और नाम था sampling resolution sample size or bit depth ठीक होगे पिर तीसरी terminology में आपको पढ़ाई क्या पढ़ाई मैं जरा बताओ मुझे sampling frequency or sample rate sample frequency sample frequency जिसको हम कहते है sample rate ठीक है ना याद देना सब आपको हमने अनलॉक data को digital में जब convert करना चाहा तो that means sample बने और samples हमने आपको यह तीन चाहिए अब mechanism को समझेगा जो मैं आपको समझा रहा हूँ भाई जब आप analog data को जब आप analog data को digital data में convert करना चाहते हैं ऐसे छोटे छोटे क्या बनाते हैं sample बनाते हैं छोटे छोटे क्या बन रहे हैं sample बन रहे हैं और अब सुनिएगा इस analog data को digital में जो आपने convert करा तो क्या यह पूरा convert होगी है पीच में कुछ gaps नजर आ रहे हैं यह आपको gap नजर आ रहे हैं छोटे छोटे यह देखो यह gap नजर आ रहे हैं आपको accurately तो आपने चीज़ों को map नहीं करा ना हम basically map कर रहे ना यह map कर रहे ना ठीक है हमने चीज़ों को accurately map तो नहीं करा ना हमारे बीच में कुछ gaps भी आ गए analog से digital में convert करते हैं क्या आ गया बटा gap आ गया properly map नहीं हो पाया क्या आ गया बटा gap आ गया properly map नहीं हो पाया उपर properly हम नहीं रख पाये देखो अगर मैं इस तरीके से करूंगा तो क्या यह gap आ गया बिलकुल आ गया साहिए यह जो gap होता है यह gap आना अच्छी बात नहीं है बुरी बात है और इस gap को मैं कहता हूँ एक type of error और वह error का नाम होता है quantization error कौन सा error बिटा quantization error कौन सा error किलाएगा यह quantization error तो quantization error है क्या gap का नाम है वह gap कब होगा जब analogs digital में तुम convert कर रहे होगे जब आप analogs digital में convert करके sample बना रहे होगे उस sample के पीच में छोटी छोटी क्या आ सकते हैं बिटा gaps आ सकते हैं और वह gap होना अच्छी बात नहीं है बुरी बात है और इस type of बुरी बात को बुरी बात का मतलब कोई error है उस error को मैं क्या बोलता हूँ quantization error क्या बोलता हूँ quantization error quantization error कब होता है जब analog sound को map कर रहे होते हैं या convert कर रहे होते हैं sound में तो बीच में gap आएगा और gap आना अच्छी बात को नहीं है हम तो चाहते हैं accurately map हो तब ही तो sound हमारा accurate आएगा तब ही तो sound हमारा accurate आएगा तो यहां से तीन wording निकल रही हैं अगर आप देखो तो तीन wording निकल रही हैं कि जब तुम analog sound को convert करते हो किसमें convert करते हो या map करते हो किसमें डिजिटल में तो आपके पास जो gap आते हैं आपके पास जो gap आते हैं उस gap को अभी मैंने पड़ाया क्या कहते हैं quantization error अच्छा quantization error अब सुनिएगा इसी diagram के अंदर यहां पर gap कम है और एक तरफ gap जाद है blue color से gap कम है और red color से gap जाद है अब देखेगा मैं आपको चीज़े समझा रहा हूँ accurate word को समझा रहा हूँ यहां से एक और अमनारजी निगलेगी accuracy of sound accuracy of sound sound कैसे accurate होगा कि इसका क्या मतलब है मेरा आप से सवाल है इसी analog को डिज़िटल में convert करने के लिए मैंने एक तरफ screen बना दी यह वाली screen है A screen और यह वाली blue वाली यह कौन से screen है B screen ठीक है दोनों में क्या करूंग analog को डिज़िटल में map कर रहा हूँ जरा मुझे बताओ A screen के अंदर आपके पास जो gap है वो less gap है छोटे छोटे gap है ना भाई लेकिन gap तो है और अब मैं यहां पर जब इस analog को डिज़िटल में convert कर रहा हूँ तो sample बड़े बड़े रख दिए बड़े sample का मतलब क्या है gap क्या है बिटा जादा है gap क्या है जादा है तो यह जो gap है यह क्या है बिटा more gap more gap का मतलब quantization error बड़ा है more gap that means quantization error जो है वो क्या है बिटा large है quantization error जो है वो क्या है बिटा large है जरह सोच के बताना किसमें sound जादा accurate होगा obviously बात है जिसमें gap कम है इसका sound जो है है और जिसके gap जादा है इसका sound accurate इतना नहीं होगा that means less accurate that means less accurate अब ये बात clear है जितना जादा gap होगा sound इतना accurate नहीं होगा जितना कम gap होगा sound इतना जादा accurate होगा sound इतना जादा accurate होगा clear है सही ना वही अब और समझेगा इस gap के बजाए में quantization error बोल दो इसको that means less quantization error more accurate और more quantization error less accurate ये दोनों आपस में उल्टे हैं जितना कम gap होगा उतना ज्यादा accurate होगा जितना ज्यादा gap होगा उतना कम accurate होगा अच्छा इस बात को अंग्रेजी में लिख के समझाते हैं आपको देखें accuracy समझ आया है कि भाई analog को आप क्या करते हो map करते हो आजो ये वाली बात को समझा रहा हूँ जो आपको यहाँ पे लिखिए less gap more accurate gap के बज़ए quantization error लिख दूँ तो key point क्या है बिटा less quantization error less quantization error अगर quantization error से problem हो रही है तो मैं इसको gap कह दूँ gap between analog and digital sound जितना कम quantization error होगा that means sound उतना accurate होगा more accurate more accurate sound ठीक है अच्छा इसी के opposite दरह दूसरी बात करीगा more quantization error यह bigger quantization error के दूँसको gap है ना भाई bigger quantization error यानिके gap between analog and sound तो यह क्या होगा भाई less accuracy of sound दोनों opposite है यह बड़े key point है तो यहां से आपने quantization error पढ़ लिया के बाई quantization error में जितना कम quantization error होगा sound उतना accurate होगा और अगर sound को तुम्हें इतना accurate नहीं बनाना तो फिर gap बढ़ा दो तुम्हें लग पता जाएगा इसमें अच्छी बात क्या है अच्छा एक बात और बाई जान जब less quantization error होगा तो फाइल का size क्या होगा बड़ा होगा big या large file size file का size क्या होगा large होगा फाइल का size क्या होगा large होगा large होगा और तुम बिल्कुली map कर रहो proper तरीके से map कर तो då file के size बड़ा होगा जिसमें quantization error कम होगा इसमें फाइल के साइज क्या होगा लेस फाइल साइज ठीक है यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे उमीदे के यह समझ आया होगा अब आ जाते हैं समझ आ गया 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 अब पेटा पेज नंबर 61 एस बुक नंबर वान जो मैंने अपनी कंपाइल की भी है उसके अंदर पेज नंबर 61 पे प्रॉपर तरीके से कौनिटाज़ेशन एर्र मैंने समझा है चलें अब पेज नंबर 61 ओपन करेंगे तो आपके पास आएगा कौनिटाज़ेशन एर्र क्या होता है मैं पहले बता चु पेजिटेवीन एनलाग साउंड और उसका अफ्लोज अवेलेबल डिजिटल साइट आफ वैल्योज बिडवीन एड़ीज अचाँ यह आपके पास एड़ी कुछ वर्ड लिखे में दरह लें कि फीवर्ड सेंपल पर उनेट फाइल साइज क्या होगा डिग्रीज होगा जित अगर वह उतना closest होगा अगर तुम्हें accuracy करनी है तो quantization error को कम करना होगा what is meant by sampling resolution? resolution का मतलब sample का size अगर 32 bit है तो आपने कहा एक sample में कितने number of binary values होगे 32 simple बात है अना भई? चलें bit rate का मतलब वह sampling resolution होती है यहां तक quantization error खतम होगी है अब sampling resolution चुरू हो गई है the bit rate is a number of bits per second bit rate का formula sampling frequency को multiply करना sample के size से clear है? चलें अब आप से मेरा सवाल है बताएए what are the factors which effects what are the factors which effects by sampling resolution यानि के sampling resolution यानि के sample size sample size जिसको हम दूसरे अलफाज हम बोलते है sampling resolution sampling resolution या sample size को बढ़ाने से या कम करने से क्या क्या असरात आते हैं उन factors के नाम बताओ what are the factors which effects by sampling size या sampling resolution आईिये बटा अगर एक analog sound को आप बड़े बड़े sample में कर रहे हो यानि के number of bits उसकी क्या हो ज्यादा हो इसका मतलब आपको समझाए इस सवाल का मतलब के हैं मैं आपको समझाता हूँ Factors which are affecting by किसे sampling resolutions कौन से factor हैं चुके sampling resolution से effect करेंगे अच्छा factor के नाम तो मैं बाद में बताऊँगा इस सवाल का मतलब सुननेगे इसका मतलब यह जब आपके पास analog sound होता है उसके अंदर जो आप sample बनाते हो इसमें एक sample का जो size होता है इसमें एक sample का जो size होगा इसमें एक sample का जो size होगा that means how many number of bits are available for each sample एक number of size एक number of samples में कितनी number of bits हैं कितनी number of bits हैं अगर number of bits ज़ादा हो तो क्या हो और अगर number of bits कम हो तो क्या हो दोबारा कह रहा हूँ number of bits अगर let's suppose 4 हैं और एक sample में number of bits कितनी है बिटा एक sample में number of bits कितनी है बिटा 8 है ठीक है तो 8 number of bits वाले factor को क्या होगा number of sample में क्या होगा और 4 bits वाले sample में क्या होगा सवाल समझाए एक sample में अगर 4 bits हैं और एक sample में अगर 8 bits हैं तो बताओ क्या असरात होंगे तो बताओ क्या असरात होंगे ये इस सवाल का मकसद है अभी मैं आपसे आंसर नहीं पुछ रहे सिर्फ सवाल बताए है कि अगर एक सेंप्ल में चार बिट्स हैं और एक सेंप्ल में आठ बिट्स हैं तो बताइए क्या असरात होंगे साउंड पे ठीक है चलो अब आपको बताते हैं कि what are the factors which are affecting by sampling resolution यानि कि अगर तुम्हार पास 4 bit का sample है मेरे पास 8 bit का sample है तो 8 bit का मतलब file size तो बढ़ जाएगा file size क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ठीक है यह देखेगा increasing the sampling resolution जब तुम sampling resolution sampling resolution word को sample size से के लिए इसका मतलब क्या है मतलब यह है कि more bits per sample जब तुम sampling resolution यानि कि एक sample में जादा bit को बढ़ा दोगे तो क्या होगा सबसे पहली बात होगा क्या answer large file size और वेसी बाते file के size क्या हो जाएगा बढ़ा हो जाएगा अच्छा जब file के size बढ़ा होगा less quantization error more accurate अगर quantization error more होता तो फिर यह less accurate होता quantization error और accuracy opposite होती है ठीक है तो जब भी तुम sampling resolution को बढ़ा होगे तो file के size बढ़ा होगा more accurate होगा और gap जो होगा वो क्या होगा कम होगा gap जो होगा वो क्या होगा कम होगा यह पास उपर में सवाल आ चुक है 10 मरतबा और यह answer लिखता हो भी है notes page number 60 notes page number 60 पे नीचे लिखा हो है ठीक है चले यह देखें यह पर लिखा है page number 60 what are the effects by increasing the sampling resolution हमने कहा कि भाई sampling resolution का मतलब यह होता है larger file size more accurate यह बात है यह पर लिखी में है जो मैं आपको अलेड़ी पढ़ा शुक्त है page number 61 और detail में यह बात बता रहे हैं कि भाई क्या असरात होंगे इसको बड़ा detail में समझा रहे हैं page number 61 AS की किताब जो मेरी है page number 61 वो कह रहे है factors के नाम बताएं दुबारे से वह चीज़ को और detail में समझा रहे हैं factors which are affecting by sampling resolution यह चीज़ को मैं इसलिए लंबा कर रहा हूं ताकि आपको यह समझ आ जाए कि भाई sampling resolution से क्या असरात होते हैं पहला असरात आपने बोल लिए कि भाई file size बढ़ जाएगा इसका answer पहला क्या हो गया file size बढ़ गया दूसरा आपने क्या बुला कि भाई quantization error क्या होगा reduce होगा less अगर increase कर रहे हो तो less quantization यह मैं सारी बाते हैं अगर sampling resolution इंक्रीज कर रहे हैं तो यह सब होगा less quantization error चाहिए तीसरा मैं आपको बता रहा हूं कि भाई accuracy of sound बढ़ा अच्छा हो जाएगा तो more accurate sound अगर तुमने sampling resolution बढ़ाया तो file का size क्या होगा increase होगा quantization error क्या होगा less होगा और sound क्या होजाएगा more accurate होगा सभी है और large range of values भी store हो सकती है तो point number four range of values यानि कि sound की जो range होती है range of values जो होंगी वो क्या होंगी जाद है store हो सकती है larger range of values can be stored ठीक है पास्टूबर ने बहुत सवाल आता है what are the factors which are affecting by sampling resolution done सभी है exam में एक मरतबा सवाल आया वह सवाल मैं आपको दिखाता हूँ page number 62 पे page number 62 पे सवाल आया कि higher sampling resolution से क्या होगा तो हमने higher sampling resolution से क्या होगा आये आपको दिखाता हूँ कि भाई सबसे पहली बात जब तुम higher sampling resolution करोगे यानि कि बढ़ाओगे न increase higher का मतलब increase ही तो हुआ increase sampling resolution जब तुम sampling resolution को बढ़ाओगे तो अब यसी बात है sound क्या होगा accurate होगा accurate sound को हम crispier sound भी कह सकते न वही crispier crispier sound हो जाएगा हना वही और quantization error क्या होगा कम होगा large range of dynamic values आजेंगी यहाँ पर मैंने लिखवाई था कर आप देखो मैंने कहाता है large range of values तो हमने कहा allow for larger dynamic range हना भई increase sampling resolution sound more accurate होता है crispier होता है और larger range of values होती है अच्छा इसका अब मैं आपसे पूछ चाहूं जरह मुझे बताओ पेज नमबर 62 पे लिखा हुए अगर drawback पूछ रहाँ यह तो आपने फाइदे बता दिये ना benefit बताएं या आपने ठीक है अब आप मुझे drawbacks बताएं drawbacks किसके अगर तुम sampling resolution को बढ़ाते हो अगर तुम sampling resolution को बढ़ाते हो तो drawback बताओ क्या होगा सबसे पहली बात file का size क्या हो जाएगा बढ़ा हो जाएगा larger file size और बताओ और बताओ drawback larger file size और greater processing power greater computer की processing power क्या होगी ज्यादा लगेगी long time to download long time to download long time to download download होने में क्या होगी या transfer होने में जादा टाइम लगेगा long time to transfer और download यह सारी बाते मेरे notes के page number 62 पे लिखी वी है देख सकते हैं आपको टैर आप अउल आप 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 अजय आप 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 मैं MP3 CD की बात नहीं कर रहा है मैं मुजिक ट्रैक ओरिजिनल CD की बात कर रहा हूँ तेट मेंस audio CD की audio CD के अंदर 16 bit की sampling यूज होती है 16 bit की क्या यूज होती है sampling resolution 16 bit की sampling resolution that means sample का size कितना होता है 16 bit का एक audio CD में file का size sorry file का size नहीं sample का size कितना होता है sampling resolution means sample का size कितना होगा 16 bit का क्यों होता है सवाल आया why 16 bit sampling is used in audio CD जवाब सुने audio CD के अंदर 16 bit की sampling resolution क्यों use होती है reason number one reason number one यह कि 16 bit की sampling resolution sufficient होती है मुनासिब होती है for good quality of sound for good quality of sound दूसरा इनसान जो है दूसरा reason इनसान जो है वो 90 db की maximum range को समझता है एक dynamic range होती है 90 db आपने पढ़ा होगा इनसान एक particularly range को सुनता है इनसान का कान एक particularly range को सुनता है जो 90 db की dynamic range को support करती है तो 16 bit sampling can represent dynamic range of 90 db 90 db का मतलब क्या 90 db का मतलब ये लिखावा है जरा आप देखें आपके सामने लिखावा है 90 db is dynamic range of human hearing which compromises between the reasonable यानि के मुनासिब quality और file का size मुनासिब quality भी होती है और file का size भी क्या होता है मुनासिब होता है मुनासिब word के बज़े हमने क्या रखा reasonable रखा ठीक है तो ये दो पॉइंट जरा आपके लिखावा है वो एक ऐसी dynamic range है जो कि compromise करती है between reasonable quality and file का size ठीक है तो ये समझ आगिया होगा मुझे उमीद है कि next sound editing software what is sound editing software क्या आपने sound को added करने वाले software का नाम सुना है सही है तो ये एक नाम बताए मुझे sound editing software sound editing software के क्या क्या features होते हैं आप बुलीगे सर हम उसमें से extract कर लेते हैं start का time हम उसमें edit करते हैं start time, end time, duration of any sound extract कर लेते हैं किसी भी part को fade in कर लेते हैं fade out कर लेते हैं filters apply कर देते हैं इसी तरहीचे से exam में एक सवाल आया what are the features what are the features of sound editing software यह देखें लिखा वै यह 16 bit के sampling वाली बात लिखी भी है page number 62 पे आप देख सकते हैं जो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ दूसरा sound editing software के यह सब features लिखे में हैं कोई भी 5 features याद कर ले अब आपका हूँबर की है book number one page number 64 home work सुनने बाई yes book number one जो मेरी किताब है page number 64 से लेके page number 70 तक सारा का सारा काम कम्प्लीट करके देना है thank you very much I am Aakim Khan signing off thank you very much Allah Hafiz take care home work last me कर के दे मुझे